Hello everyone, welcome to Kaushlam. आज हम लोग हमारे ई अकाउंटेंट की कोर्स सीरीज में बात करने जा रहे हैं journal चैप्टर की। journal क्या है? journal हम लोग बात कर सकते हैं कि journal एक बुक है जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें हम ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि अकाउंटेंट का मेन काम ही यह है कि वो ट्रांजैक्शंस को सही से रिकॉर्ड करे। जब वो ट्रांजैक्शन सही रिकॉर्ड करेगा तो कहीं ना कहीं आगे का सारा काम जो है वो सॉफ्टवेयर कर देगा। क्योंकि हम लोग आजकल मैनुअल accounting नहीं करते, हम लोग जो भी करते हैं वो सिस्टम से करते हैं, सॉफ्टवेयर में करते हैं। तो सॉफ्टवेयर में जब तक आप इनपुट सही नहीं डालोगे आउटपुट सही कैसे आएगा? इसलिए आज के जितने भी सॉफ्टवेयर हैं वो आपसे क्या चाहते हैं कि आप जो रिकॉर्डिंग है ट्रांजैक्शन की, क्योंकि वो तो आप ही का काम है, तो रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन एकदम सही होनी चाहिए। और वो रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन होगी कहां पर? वो होगी journal में। journal क्या है? journal है ओरिजिनल बुक ऑफ एंट्री, जिसमें हम लेन देन को रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। ठीक है, अब आप इतना समझ लें कि रिकॉर्डिंग करने के कुछ नियम होंगे, कुछ रूल्स होंगे। ऐसा तो है नहीं कि सिंपली जाके हम ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर देंगे। रिकॉर्डिंग करने के लिए हमें एक कॉन्सेप्ट को फॉलो करना है जिसे हम कहते हैं double entry system. Double entry system का मतलब यह है कि हम जब भी किसी लेन देन को रिकॉर्ड करेंगे तो उसके दो एस्पेक्ट लेंगे और debit और credit की फॉर्म में उसको रिकॉर्ड करेंगे। सर debit credit क्या है? Debit credit कुछ और नहीं है, सिंपली इस बुक के दो कॉलम हैं। जब कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होता है तो वो accounting में debit और credit की फॉर्म में होता है। Debit credit दो साइड है। जैसे मैथमेटिक्स में अब यूं समझ लो प्लस माइनस होता है, सबने पढ़ा है, इसी तरह accounting में भी debit और credit होता है। अगर हम किसी चीज को debit में रिकॉर्ड करते हैं, जैसे हम कहते हैं कोई चीज प्लस है, अगर हमें बढ़ानी है, इंक्रीज करनी है तो प्लस कर दो, प्लस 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 होता है। इसी तरह accounting में भी अगर कोई चीज़ debit है या debit में रिकॉर्ड हुई है तो उसको इंक्रीज करेंगे तो वापस debit ही करेंगे। इसी तरह अगर हम credit में रिकॉर्ड करेंगे तो credit ही करेंगे। एग्जाम्पल, आपने कभी देखा होगा आपके बैंक स्टेटमेंट में या बैंक अकाउंट में जब आप पैसा जमा कराते हो तो आपके पास एक मैसेज आता है, your account has been credited, आपका अकाउंट credit हुआ है इतने रुपए से। आप समझे इसका मतलब क्या हुआ कि आपके बैंक में ऑलरेडी, सपोज आपके बैंक में ऑलरेडी पचास हजार रुपए पड़े थे। ये आपका बैंक में credit बैलेंस था। कैसे credit था वो बात करेंगे हम आगे, लेकिन आपका बैलेंस credit था। जैसे ही आपने इसमें दस हजार रुपए और जमा कराए, आपका बैलेंस और credit हो गया। अब आपके पास एक मैसेज आता है कि आपका account balance sixty thousand rupees credit हो गया। तो मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं कि debit और credit कुछ और नहीं है। अगर कोई चीज credit है, जैसे बैंक में आपका बैलेंस credit है, तो आप उसको जब बढ़ाओगे तो आप उसे credit ही कर रहे हो। इसी तरह अगर आपका बैलेंस कम करना हो, जैसे अगर आप इसके बाद फाइव थाउजेंड रुपीज, पांच हजार रुपए निकाल लेते हो, तो आपका बैलेंस debit हो जाएगा। आप मैसेज पाएंगे, आपका मैसेज आएगा your account has been debited, आपका अकाउंट debit हो गया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि एक रिवर्स एंट्री मारी गई है, एक रिवर्स एंट्री हुई है। और रिवर्स क्यों हुई है? क्योंकि हमने जो लेन देन किया है वो पैसा जमा कराने का नहीं है, वो पैसा निकालने का है। क्लियर है? तो आप इस तरह से चीज से समझ सकते हो कि debit credit और कुछ नहीं है, केवल और केवल दो साइड हैं जहां हम लेन देन को रिकॉर्ड कर रहे हैं। ठीक है, अब आप पाएंगे कि जैसे ही आपने पांच हजार निकाले, आपका बैलेंस पचपन हजार हो जाता है। और आगे लिखा आता है बैलेंस की, बैलेंस तो अभी भी credit ही है। क्यों बैलेंस credit है? क्योंकि सिक्सटी थाउजेंड जो बैलेंस था उसमें से फाइव थाउजेंड चले गए तो फिफ्टी फाइव थाउजेंड credit में बच गए। और credit का बचने का मतलब है कि आपके अकाउंट में अभी पचपन हजार रुपए पड़े हैं। सिंपल, ये debit और credit का मतलब है। अब इसी तरह जब हम लोग बिजनेस में ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करेंगे, journal में रिकॉर्ड करेंगे, तो हमें क्या करना होगा? उन ट्रांजैक्शन को debit और credit की फॉर्म में रिकॉर्ड करना होगा। Double-Entry System कहता है कि कोई भी लेन देन ऐसा नहीं है जिसमें हम केवल एक एस्पेक्ट के बारे में सोचें। एक एस्पेक्ट का मतलब कि सर हम सिंगल एंट्री सिस्टम को फॉलो कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने कुछ खरीदा, मेरे पास कुछ आया, तो हम जैसे भी रूल पढ़ेंगे आगे कि जब आपकी कोई चीज आ रही है, कोई वस्तु आ रही है, उसको debit कर लो, उसको debit में रिकॉर्ड कर लो। लेकिन आप सोचिए, अगर कुछ आया है तो कुछ जाएगा भी। ठीक है, इसी तरह सर कोई कहता है कि सर जरूरी नहीं है हम लोग के कुछ जाए हमारे पास से, हो सकता है हमने उधार में खरीदा हो, बिल्कुल सही है। अगर आपने उधार में भी खरीदा होगा तो आपके लिए कुछ गया नहीं है, आज नहीं गया, फ्यूचर में जाएगा, भविष्य में जाएगा, तो आपकी क्या बनाएगा, एक लायबिलिटी बनाएगा। हम जब भी बिजनेस में लेन देन करते हैं, उन लेन देन में हमारी कुछ ना कुछ असेट बनती है, संपत्ति बनती है, कोई ना कोई लायबिलिटी बनती है, या कोई असेट घटती है, कोई असेट आती भी है, कोई असेट जाती भी है। अगर आपने कोई चीज खरीदी, सपोज पचास हजार की कोई चीज खरीदी, कोई गुड्स खरीदा, तो आपके पास पचास का गुड्स आया और आपने उसका पेमेंट कर दिया, सपोज चेक से पेमेंट कर दिया, तो आपका पचास हजार बैंक बैलेंस भी कम हो जाएगा।
और सर मैंने नहीं किया तो? आपने नहीं किया तो कहीं ना कहीं वो पचास हजार आपको आज नहीं कल देने, तो ये आपकी क्या बनाएगा, लायबिलिटी बनाएगा। कहने का मतलब क्या है, अगर हम बात कर रहे हैं रिकॉर्डिंग की तो हमारे दिमाग में debit और credit दोनों आना चाहिए। और आप अगर अकाउंटेंट की बात करें, अगर अकाउंटेंट debit credit अच्छे से सीख गया तो ये मान लो कि उसका काम 90% तो सही चल रहा है। रीजन, आज हम जो भी accounting करते हैं सारी accounting लगभग हम लोग सॉफ्टवेयर का यूज करके करते हैं। सॉफ्टवेयर कोई भी यूज कर सकते हैं, आप मार्केट में बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, चाहे आप टैली यूज करें, चाहे आप बीजी सॉफ्टवेयर यूज करें, चाहे आप जोहो बुक्स यूज करें, कोई भी सॉफ्टवेयर आप यूज करें, हर सॉफ्टवेयर का लॉजिक तो एक ही है। आप एज एन अकाउंटेंट आपसे क्या रिक्वायर्ड करेगा सॉफ्टवेयर कि आपको एंट्री डालनी है, आपको debit credit डालना है कि debit क्या करना है, credit क्या करना है। आगे की सारी रिपोर्टिंग, जैसे हम कहते हैं हम accounting कर रहे हैं बिजनेस का प्रॉफिट लॉस जानने के लिए, हम accounting कर रहे हैं एक एक पार्टी का हिसाब किताब रखने के लिए, वो सारा काम सॉफ्टवेयर कर देगा। लेकिन वो जरूरी, वो तब सही होगा, उसके लिए जरूरी क्या है कि आपके लिए आपको ट्रांजैक्शन journal में बिल्कुल सही रिकॉर्ड करना है, और journal में ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करने के लिए आपको rules of journal, rules of recording आने ही चाहिए। अगर रूल्स ऑफ रिकॉर्डिंग में गलती हो गई तो कहीं ना कहीं आप ये मान के चलिए कि आगे का सारा काम गलत होने वाला है, क्योंकि सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर है, हम अगर उसमें इनपुट गलत करेंगे तो वो आउटपुट भी गलत देगा। समझ में आ गई बात कि नहीं? तो ये है journal.